नमस्कार, मैं हूं सौम्या शुक्ला और आप देख रहे हैं the Dastak twenty four. आपको याद होगा अभी चंद रोज पहले यू पी के फिरोजाबाद में संविदा कर्मी के रूप में तैनात बिजली कर्मी ने यातायात पुलिस के चालान काटने पर थाने की बिजली काट दी थी। मामले ने तूल पकड़ा और पुलिस और बिजली विभाग के कर्मियों की तकरार में पुलिस विभाग को कोई फायदा हुआ या नहीं, लेकिन लाइनमैन के विरोध ने बिजली विभाग के करीब साढ़े नौ हजार कर्मचारियों का चार माह का बकाया मिलने का रास्ता जरूर साफ हो गया है। देखिए हमारी यह रिपोर्ट।
कहा जाता है कि हिम्मते मर्दा मदद खुदा, मतलब जो विरोध की हिम्मत जुटाता है भगवान भी उसी की मदद करते हैं। हम ये नहीं कह रहे कि फिरोजाबाद में जिस तरह लाइनमैन ने यातायात पुलिस की ओर से हेलमेट ना पहनने के कारण चालान काटना गलत था, और ये भी नहीं कह रहे कि लाइनमैन ने थाने की बिजली काटकर उचित किया, लेकिन हाँ, इस विरोध के चलते जो बात शासन और विभाग के उच्चाधिकारियों तक पिछले चार माह से नहीं पहुंच पा रही थी, इस वाक्य के चलते आखिरकार पहुंच गई। नतीजा अब इसका फायदा करीब साढ़े नौ हजार बिजली कर्मियों को होने जा रहा है, जिनका चार माह के बकाया मिलने का रास्ता साफ होता दिख रहा है। कहा जा रहा है कि शासन ने बिजली कर्मियों के इस बकाये को देने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। दरअसल हुआ ये था कि फिरोजाबाद में पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के अधीन हजारों संविदा कर्मी कार्यरत हैं। इनमें से एक ही श्रीनिवास संविदा पर लाइनमैन श्रीनिवास का दावा था कि उसे पिछले चार महीने से वेतन नहीं मिला था। इस कड़की के दौर में फिरोजाबाद में उसके वाहन का चालान कर दिया गया। उसने यातायात पुलिसकर्मी को बताया कि चार महीने से वेतन नहीं मिला है। इसके बाद भी उसका मन नहीं पसीजा और उसने पाँच सौ रुपये का चालान थमा दिया। वह इससे क्रोधित हो गया और अपने साथियों के साथ जाकर थाना की बिजली काट दी थी। पुलिस स्टेशन पर छह लाख बासठ हजार चार सौ तिरसठ रुपए का बिजली बिल का बकाया था। मामले ने तूल पकड़ा और दोनों विभागों के आला अधिकारियों और मीडिया के जरिए ये बात शासन तक जा पहुंची।
हालांकि बिजली विभाग या इसके इस कर्मचारी के इस कार्य की सराहना नहीं की जा सकती, क्योंकि उन्होंने तय कानून का पालन किए बिना थाने की बिजली काटी थी। इसका हम समर्थन भी नहीं करते और विभाग संबंधी कर्मचारी पर देर सबेर कार्रवाई करने की तैयारी में भी है। लेकिन इस विरोध से विभाग के करीब साढ़े नौ हजार कर्मचारियों का फायदा जरूर हो गया है। तो आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और यदि आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाएं।